दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और ये है UFC 256 recap. सबसे पहले तो माफ़ी चाहूँगा कि मैं इतना लेट हूँ इस वीडियो के लिए। ये जो वीडियो मैं बनाता हूँ हमेशा फाइट के बिल्कुल जस्ट एक डेढ़ घंटे बाद, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। आज मैं ट्रैवल कर रहा था, ये सारी फाइट मैंने अपने आज रास्ते में देखी मोबाइल पे, और जस्ट अभी कुछ देर पहले मैं घर पहुँचा हूँ, तो आते ही मैंने बस I am very sorry for this late video. पूरा जो इवेंट था ये एक ऐसा इवेंट जो कि शायद काफ़ी टाइम तक याद रखा जाएगा। Uh, बहुत सारी मेमोरेबल फाइट्स, बहुत सारे मेमोरेबल मोमेंट्स और ओवरऑल एक बहुत ही ग्रेट इवेंट। शुरुआत करते हैं मेन इवेंट से। Deiveson Figueiredo flyweight champion versus Brandon Moreno. शायद ये एक ऐसी फाइट थी जो कि शायद फाइट ऑफ द ईयर है। पांचों राउंड बिल्कुल total war, kicks, punches, hooks, take down. मेरे हिसाब से एक ऐसी फाइट जो कि मेरे हिसाब से इस साल की fighter fight of the year है। दोनों ही फाइटर्स फिगरेडो ने और मोरेनो ने अपना बेस्ट दिया। एक ऐसी फाइट जो मेरे हिसाब से लोग ज़्यादा चांस नहीं दे रहे थे ब्रेंडन को, और उन्होंने प्रूव किया कि वो इस लेवल के फाइटर हैं। वो एक बार पहले भी खेल चुके हैं UFC के लिए, बाद में वो उनको निकाल दिया गया था, वाप-, वापस आए वो एक साल पहले। और ओवरऑल एक ऐसी फाइट, अगर एक पॉइंट जो उनसे लिया गया था डेविसन से because of a illegal nut shot, अगर वो उनसे पॉइंट नहीं भी लिया जाता तो भी ये फाइट इतनी क्लोज थी कि इस फाइट के बाद मेरे हिसाब से रीमैच पक्का था, क्योंकि ये फाइट ड्रॉ हो गई शायद इसलिए क्योंकि वो जो एक पॉइंट था जो कि लिया गया था, अ, डेविसन से। बट अगेन एक ऐसी फाइट जो कि मेरे हिसाब से एक ऐसी डिवीजन में, फ्लाईवेट डिवीजन जिसमें हमेशा एक क्वेश्चन मार्क रहता है, ये दिखाता है कि फ्लाईवेट डिवीजन एक कितनी डीप डिवीजन है जहाँ पे ऐसे फाइटर हैं जो आपको फाइट ऑफ द ईयर दे सकते हैं। बट चैम्प का जो, और सबसे बड़ी बात एक और बात जो बताई चैंपियन ने, डेविसन ने, कि पिछली रात यानी कि यूएसए में पिछली रात उनके पास उनको स्टमक इशू हो गया था, उनको रात में जाना पड़ा इमरजेंसी रूम में, और वो बहुत लेट तक वहीं पे थे। वो रात के दो बजे वो वापस आए हैं वो हॉस्पिटल से, और नेक्स्ट डे आके इन्होंने फाइट ऑफ द ईयर दी है फैंस को। दिखाता है कि उनका क्या उनका माइंडसेट है, और इसीलिए वो इतने बाद में इतने इमोशनल थे। मेरे हिसाब से जो नेक्स्ट फाइट होगी, रीमैच होगा, वो आई थिंक इससे बड़ा हो सकता है, क्योंकि अब लोग जानते हैं कौन है फिगरेडो, कौन है मोरेनो। और सबसे बड़ी बात, फिगरेडो इस साल के शायद fight, fighter of the year हैं। चार फाइट, दो चैंपियनशिप फाइट, दो डिफेंड, तीन फाइट, तीन चैंपियनशिप फाइट, एक में जीते और दो बार उन्होंने डिफेंड किया। आई थिंक वो इस साल के फाइटर ऑफ द ईयर हैं। अमेजिंग हार्ट, अमेजिंग। और इतना, इतना जो फा-, जो फाइट थी, जो पंचेस जो लगाए डेविसन ने ब्रैंडन को बॉडी पे, शायद ऐसे पंचेस, बहुत ही ज़बरदस्त body shot, full fledge war और अमेजिंग। मैं बहुत इससे इंप्रेस हुआ। बात करते हैं को मेन इवेंट के बारे में, या बात करें पीपल मेन इवेंट के बारे में। Tony Ferguson versus Charles Oliveira, और जिसका डर था वही हुआ। चार्ल्स ओलिवेरा ये फाइट जीत गए, तीनों राउंड टोटल डोमिनेशन और जो राउंड वन के बाद जो उन्होंने उनका टोनी का हाथ जो हाइपर एक्सटेंड किया था आर्म बार में, टोनी इतने टफ हैं कि उन्होंने टैप नहीं किया। और अब मुझे नहीं पता कि उस आर्म बार के बाद राउंड वन के बिल्कुल एंड के बाद उनके हाथ की क्या हालत थी, क्या वो हाथ टूट गया था, क्या वो इंजर्ड थे, कितने इंजर्ड थे। मैं बहुत वो हूँ क्यूरियस जानने के लिए कि क्या क्या उनके हाथ का उस राउंड के बारे, उस राउंड के बाद, क्योंकि उस राउंड के बाद उन्होंने कुछ खास किया नहीं। पूरी फाइट में मेरे हिसाब से जो जैसे फाइट स्टार्ट हुई, एक शायद गेम प्लान था चार्ल्स के पास मुझे क्या करना है, टोनी सिर्फ काउंटर अटैक कर रहे थे और जैसे ही फाइट ग्राउंड पे गई, किसने सोचा था कि tony ferguson जो कि शायद वन ऑफ द बेस्ट शायद ब्राज़ीलियन जुजित्सु प्लेयर हैं UFC के, उनको ऐसे डोमिनेट करेंगे चार्ल्स ओलिवेरा। बहुत ही, मैंने कहूँ कि मैं थोड़ा सा शॉक्ड हूँ, लेकिन ये बिल्कुल एक तरफा फाइट थी। अगर होती फाइट बिल्कुल कॉम्पिटिटिव, दोनों ही फाइटर्स अपना बेस्ट दे रहे हैं, टू एंड फ्रो, एक बार टोनी हावी हो रहे हैं, एक बार चार्ल्स हावी हो रहे हैं, ऐसा हुआ ही नहीं। पूरी फाइट में सिर्फ चार्ल्स हावी थे ग्राउंड पे, फीट पे। और थोड़ा सा मैं बहुत मैं सैड टोनी के लिए, क्योंकि अब लोग कह रहे हैं कि उनके उनके अब फ्यूचर क्या होगा। हमने बात की थी पहले कई बार कि ये उनके लिए बहुत ज़रूरी फाइट है जीतने के लिए, और मेरे हिसाब से अभी भी वो खेलेंगे एक फाइट, दो फाइट, तीन फाइट और, लेकिन शायद अब हमें ये बात माननी चाहिए कि अब धीरे धीरे उनका डिक्लाइन शुरू हो गया है। मैं नहीं जानता कि यहाँ पे इशू क्या है, क्या जो डैमेज उनको मिला पिछली फाइट में वर्सेस गेची, क्या वो एक इशू है, क्या उनका जो वेट कट था जो कि अब अपना टफ हो, हो गया है, क्या ये इशू है, क्या उनके पास कोई अच्छा कोच नहीं है। वो खुद के कोच हैं, उन्होंने बताया खुलेआम कि पिछले कुछ टाइम से there is no head coach for his team, वो खुद के हेड कोच हैं, वो खुद ही अपने ट्रेनिंग प्लान करते हैं। khabib, कॉनर चाहे कितने बड़े हो गए हों, उनके पास अभी भी हेड कोच हैं। हेड कोच और फाइटर मिल के करते हैं प्लान, क्या होनी चाहिए मेरी मेरी स्ट्रेटजी इस फाइट के लिए, क्या होनी चाहिए मेरी ट्रेनिंग। और tony ferguson कह रहे हैं कि मुझे कोच चाहिए नहीं, मैं खुद का कोच हूँ। उनके पास ट्रेनर हैं, उनके पास ट्रेनिंग पार्टनर हैं, टीम्स हैं, लेकिन कोई हेड कोच नहीं है। हम बात करेंगे इसके बारे में और अगले कुछ दिनों में, क्योंकि ये बहुत एक बड़ा टॉपिक है। बट चार्ल्स ओलिवेरा, उनके लिए मैं बहुत खुश, एक ऐसे फाइटर जो कि काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे एक, एक बड़ी फाइट के लिए, एक अच्छे अपोनेंट के लिए, और इस फाइट के बाद आई थिंक वो अब टाइटल पिक्चर में आ गए हैं। जो विनर होगा Dustin Poirier versus conor mcgregor, शायद वो खेलेगा अब चार्ल्स ओलिवेरा से। इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग टाइम। आगे बढ़ते हैं। एक और जो फाइट जो बहुत ही अमेजिंग थी वो थी Kevin holland versus जाकरे।
ये जो फाइटर हैं Kevin holland, उन्होंने जो आज किया एक बहुत ही वियर्ड एंगल से अपनी बैक पे थे, वहाँ से कैसे उन्होंने निकले, उन्होंने कैसे पंच किया जाकरे को, और बिल्कुल मतलब एक वियर्ड सा एंगल, क्योंकि आप देखिए इस फोटो में वो अपने किस तरह से बैठे हुए हैं जाकरे। बहुत ही अमेजिंग फाइट और अमेजिंग परफॉर्मेंस। एक साल में पांच बार लड़ना और पांचों फाइट जीतना। I think इस साल के अगर फाइटर ऑफ द ईयर अगर फिगरेडो हैं तो शायद emerging emerging fighter of the year होना चाहिए Kevin holland. पांच बार लड़ना एक साल में दोस्तों एक बहुत बड़ी बात है, और पांचों फाइट जीतना दिखाता है वो कितने कॉन्फिडेंट हैं और <laughs> कितने जल्दी वो अपना वेट कट कर रहे हैं, ये फिजिकली वो कितने फिट भी होंगे। और उन्होंने इस फाइट के बाद बताया कि he is ready to fight Khamzat अगले हफ्ते के लिए, यानी कि अभी वो लड़े हैं और कह रहे हैं कि मैं रेडी हूँ, अगर अगर अभी भी हमजात रेडी हैं लड़ने के लिए नेक्स्ट वीक के लिए, जो कि ये पॉसिबल नहीं है अभी, तो वो रेडी हैं नेक्स्ट वीक के लिए फॉर हमजात। एक बहुत ही बड़ी फाइट हो सकती है ये, अगर आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, हमजात वर्सेस हॉलैंड, क्यों नहीं। उसके बाद देखते हैं फाइट हमारे पास थी मैकेंजी डर्न वर्सेस विरना जानिरोबा, अमेजिंग फाइट। और मेरे हिसाब से अब मैकेंजी अपने पीक पे पहुंच रही हैं। पहले उनके पास इशू था वेट कट का, उनके पास इशू था कि वो ढंग से पंच नहीं कर पा रही थी, उनकी स्ट्राइकिंग बहुत वीक थी। अब वो स्ट्राइकिंग कर रही हैं, उनके पास एक नया कोच है जेसन परेला। आई थिंक अब वो अपने पीक पे धीरे धीरे पहुंच रही हैं। उनकी नाक, उनकी नोज़ है वो ब्रेक हो गई थी। उन्होंने बताया कि जब उन्होंने पूछा अपने राउंड टू के बारे में, राउंड टू के बाद में कोच क्या मेरी नोज़ ब्रेक हो गई है, तो उन्होंने बताया कोई बात नहीं, don't worry about your nose, आगे बढ़ो। आई आई थिंक मेंटली बहुत टफ है, ग्राउंड गेम बहुत टफ है उनका। दोनों ही फाइटर बेसिकली ब्राज़ीलियन जुजित्सु से आती हैं, लेकिन सारी फाइट है वो आज स्टैंड अप हुई, अमेजिंग। धीरे धीरे स्टार्स आगे बढ़ रहे हैं मैकेंजी के, और आई थिंक अगले कुछ अगले कुछ महीनों में जब भी वो लड़ेंगी, आई थिंक वो टॉप टेन फाइटर से लड़ेंगी। और लास्ट फाइट इस कार्ड की J D S versus Ciryl Gane, एक ऐसी फाइट जो कि again J D S just like Jacare, just like Tony, शायद अपने अब एंड ऑफ द करियर हैं। थोड़ा सा एक कंट्रोवर्शियल नॉकआउट, जो एल्बो जो लगी उनको सिरेल की, वो एक थोड़ी सी वियर्ड थी। वैसे लीगली अगर अगर देखें आप तो सर के पीछे मारना अलाउड नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से जो सिराइल है वो बस मार रहे थे अपनी तरफ से और मुड़ गए जेडीएस उसे बचने के लिए। आई थिंक इसलिए वो थोड़ा पीछे लैंड हुआ, थोड़ा कंट्रोवर्शियल। पर अगर वो लैंड ना भी होता तो उसके कुछ देर बाद शायद डेफिनेटली सिरेल जीत जाते, वो फाइट उस तर, उस तरफ जा रही थी। बट ओवरऑल आई थिंक अगर देखें एक पैटर्न है पूरी फाइट के अंदर, पूरे इस कार्ड के अंदर, नए स्टार यहाँ पे देखिए नीचे तो आपके कौन है, आपके सिराइल हैवीवेट डिवीजन में, ऊपर आए तो आपके Kevin holland, फिर आपके चार्ल्स ओलिवेरा, और जो जाकरे है, जेडीएस है। जेडीएस के बारे में अगर बात करूँ तो जेडीएस फॉर्मर चैंपियन है, फॉर्मर हेवीवेट चैंपियन। और जब मैंने की साथ देखनी थी ये UFC फाइटिंग, उस टाइम पे जेडीएस चैंपियन थे। और जो उनकी वार्स देखी मैंने versus Cain Velasquez versus Mark Hunt, I think एक ऐसा फाइटर जो कि एक वर्ल्ड चैम्प था, और अगर आप उनकी कोई फाइट देखेंगे ओल्ड फाइट, आप यकीन नहीं मानेंगे कि वो यही जेडीएस है। Similarly to tony ferguson, जब tony ferguson लड़ रहे थे वर्सेस चार्ल्स ओलिवेरा आज, तो मुझे लगा कि चार्ल्स ओलिवेरा tony ferguson है, जो डोमिनेट कर जैसे करते थे tony ferguson अपने फाइट में आज से दो साल तीन साल पहले, वैसा डोमिनेशन आज कर रहे थे चार्ल्स ओलिवेरा tony ferguson पे। किसने सोचा था कि tony ferguson को ग्राउंड गेम में ही कंट्रोल करेंगे चार्ल्स ओलिवेरा? बहुत इंटरेस्टिंग स्टफ। पर ओवरऑल एक बहुत ही अमेजिंग इवेंट। ये लास्ट कार्ड था, लास्ट UFC का पेपर व्यू था इस साल के लिए। अब अगला कार्ड है वो इसका अगले हफ्ते बाद है। डेफिनेटली एक, एक छोटा कार्ड, लेकिन फिर भी आज जो कार्ड हुआ I think ये दिखाता है कि जो UFC फाइटर्स हैं वो कितने टफ होते हैं मेंटली। tony ferguson आज शायद दस में आज बताया जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में Dana white ने कि दस में से दस फाइटर उस आम बार जो उनका स्ट्रेच हुआ tony ferguson का, पक्का उसमें टैप कर देते, पर tony ferguson वो ग्यारहवें आदमी है। बहुत टफ मेंटली, लेकिन डेफिनेटली आ, आज जो पूरी जो आज जो रिकैप है इस पूरे इस पूरे फाइट कार्ड को, तो ये जाता है कि फ्लाईवेट डिवीजन मोरेनो फिगरेडो, नीचे आपके होलैंड, मैकेंजी डर्न और सिरेल। अमेजिंग। तो दोस्तों ये था हमारा UFC 256 recap. Again sorry for the late video. ये एक ऐसा इवेंट था कि ये सारा इवेंट मैंने देखा था आज uh, गाड़ी में बैठ के बिल्कुल अपने फ़ोन पे, और कई बार बीच में रेंज आ रही थी जा रही थी मोबाइल की। जब फाइट आई टोनी की और जब एक बार रेंज गई, मेरी स्क्रीन बिल्कुल फ्रीज हो गई, तो मैं एक बार के थोड़ा खुश हुआ कि एटलीस्ट मैं वो देख नहीं पा रहा जो कि हो रहा है अभी, क्योंकि बहुत टफ था मेरे लिए देखना जो चार्ल्स ओलिवेरा कर रहे थे टोनी के ऊपर उन्हीं के गेम में, ग्राउंड गेम में। बट एनीवे यही है फाइट गेम और यही है MMA. ठीक है दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीक। बहुत सारी अमेजिंग स्टोरी आ रही हैं इस, इस इवेंट के बाद, नई न्यूज़ आ रही हैं, नई फाइट्स आ रही हैं। मिलते हैं जल्दी।